टास्क है वो यह है कि जितने भी हमारे सब्जेक्ट ठोटे टिकनिकल में जैसे कि डिश्टल हो गया कंट्रोल सिगनल एनलोग नेटवर्क मेजरमेंट मसीन पावर सिस्टम उनके आज तक के हिस्ट्री में जितने भी कोश्टन बने हैं वो सारी कोश्टन हमको सौल करना यह हमा चलो स्टार्ट करते हैं पहले कोश्टन के साथ ठीक है एक बार जितने भी लोग यहां पर अच्छा इस सेक्षिन में देखानी है राहुल कलपना कपिल निखिल प्रियेस राहूल अभीजीत अभी गुड आप वेरी गुड आफ्टून एवरी बड़ी चलो तो हम लोग हमारे पास questions अभी लोग देख लिजेगा question में बोला गया है कि मेरे पास एक नंबर दिया है यहां पर bf9 जो की hexadecimal नंबर है कैसा नंबर आपको यह hexadecimal इसको मुझे binary में convert क्या करना मुझे इसको binary में convert तो कैसे convert करेंगे यह आपको पताना है ठीक है तो इसका simple सा approach है एक छोटा सा approach है वो approach यह है कि किसी भी number को याद रखना आप लो किसी भी number को अगर आपको decimal में convert करना है तो मुझे क्या करना होगो उसके base से multiply करना होता है इसके माललो bf9 इसका यहां पे जो base हो कितना है माललो क्या radius के बूलो कि 0 इसका क्या हो जाएगा weight यहां पे 2 1 इसका हो होगे 9 to 9 होता है एक का मतलब होता है 15 आना आपको पताऊगा n a p c d व मतलब क्या होता है एक कह मतलब होता है एक क्या हो जाएगा आपको यह हो जाएगा 11 इन्ठू 16 की पावर 2 Plus f मतलब क्या 15 तो 15 Noble 16 की Rs प्लस नाइन इंटू 16 की पावर अब इसको आप सॉल कर लो आप अंसरा जाएगा कितना हो जाएगा आपके पास यह तो आपका नाइन ही रहेगा नाइन नाइन रहेगा कितना हो जाएगा इंटू क्या रहा कितना हो जाएगा चकउ छीछ चाटटट्सिक्स 15 5, 6, 176 11 22 28 16 28 18 अब इनको सॉल कर लो कितना हो जाएगा 3 065 कितना हो जाएगा इसका जो कर्येक्ट शांत्र हो जाएगा हो जाएगा पर 3065 सब्सक्राइज इसके सब्सक्राइज को कि कोई डाउट है इस मैं कोई डाउट है कि इस पुश्चन में बताएज रहा है और खुद भी आप लोग ट्राय करते रहा हैं और ना कुश्चन को ऐसा नहीं है कि मैं ही सॉल्ब करूं आप लोग को भी अपने तरफ से सॉल्ब करना है जब आपको उसे नहीं बनेगा तो फिर मैं solve करूँ ठीक है ऐसा मान के चलो कि आपका exam में question आया है तो कैसे approach लगाओगे वो आपको solve करी बताना है ठीक है चलो आँगे बढ़ते है next question पर आपन next question पर आँगे बढ़ते हैं देखिएगा question again आपके पास पूछा गया है कि आपको यहाँ पर decimal equivalent बताना है binary number के आपके पास ये मतला binary में number दिया है आपको decimal में convert करना है इसके number किसमें आपका hexadecimal में था binary में convert करना था तो मैंने क्या बोला आपको यह पूसर लगानी पड़ती है आप चाहो तो इसको दो तरीके solve कर सकते हैं दो तरीके से मैं क्यों बोल रहा हूं क्योंकि आपको सबस्दना होगा कि आपको किसी भी question को कम time भी करना रहेट तो आप क्या कर सकते हो कि आप यहाँ पर चार-चार का pair बना लो मैं इसा यह क्या बन जाएगा आपका one two,four एट तो हो जाएगा YES तो जाएगा आपका क्युसक्य तो तीन वन टू फॉर फाइव हो जाएगे तो बन गाइए अब इसको आप बाइनरी में कर लोगे डेसीमल में 16 इंटू मतलब 7 इंटू 16 की पावर 0 प्लस 5 इंटू 16 की पावर 1 कितना हो जाएगा तोला पंचे 80 प्लस 7 87 एक तो यह अप्रोच हो गई दूसरी अप्रोच क्या कर सकते थे आपके आपके पास थे आपके क्या 1010111 अगर आप इसको बाइनरी में करना वादा आपको डेसीमल में करना है तो ऐसे भी कहते हैं इसका जेट वेट कितना है प्लस ऐसे भी करें तो आप कहां तो कितना था एकटी से बनिया था लेकिन आपको थोट ही समझने को कम टाइम में जॉल्व करना है तो मैंने कहा किया इस बाइनरी नंबर का चार चार का पेर बना कि किसमें करनवर्ट कर लिया ठीक है चलो मैं अपने फोट छोटा का लेता हूं है क्योंकि आप लोग का बीच में डिस्टरबेल्स नहीं होना चाहिए ना मैं इस था थोटा है ठीक है चलो आंगे बढ़ते हैं यह कोश्चन आपका किसका है गुजरात इस्टेट इलेप्रिस्टी बोर्ड का है और आई कर जो पेपर होता उसमें ऐसे कुश्चन नेक्स्यस है आपके पास यहां पर दिया हुआ है क्या किनके मेसेज आ रहा है याड़ अ क्लास तो स्टार्ट हो गई है तमें दिक्कत तो नहीं होने छाहिए किसी को भी सुछ जैइन करें दिक्कत नहीं होने चाहिए प्लास तो सभी लोग ट्रेंड करी रहे हैं चलो, next question पर आगे बढ़ते हैं क्या दिया गया है आपका 125 इसका base अंको नहीं पता बढ़ इतना मुझे पता है कि इसका जो base लोगा वो 5 से जाधा होगा ठीक है equals to 203 in base 5 तो आपका base r कितना होगा तो ऐसा कभी question अगर आपके पास आता है तो आपको क्या करना होता है आपको left hand side और right hand side दोनों को ही किसमे convert करना होता है किसमे decimal में decimal में convert कर दोगे तो फिर आपका आंसर वहां से निकाल तो कैसे करना है देखना मैं बताता हूँ सबसे पहले आप इसको decimal में convert करो तो क्या हो जाएगा यहां पर 5 into 10 की power 5 into r की power 0 प्लस 2 into r की power 1 प्लस 1 into r का square यह आपने left hand side को कल लिया सौल किसमे convert के left hand side left hand side को आपने decimal में similarly right hand side को भी आप convert कर लोगे तो हो जाए कितना 2 into 5 का power 2 प्लस 3 into 5 की power 0 तेको मैं तो आप बहुत डिटेल में solve कर रहा हूँ लेकिन आप चाहो तो इसको बहुत आसानी के साथ एक ही step में solve कर सकते देए ठीक है आप करो उता देगा आप पास r square प्लस टू आर प्लस पाइव एकोस टू पच्चीद नहीं पचास पचास प्लस 53 को इधर लेकिया देख तो देख आर स्क्वेर प्लस टू आर माइनस हो जाया कितना 48 अब इसमें से solve करना है तो आपको इतना पता है अब क्या करो इसको या तो आप कॉड्रेटिक क्यों करो लेकिन मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा मैं आपको बोलूंगा कि आपके सामें चार आप अब यहां पर प्रेडिक्स लगा लो कासर प्रेडिक्सन यहां पर 48 है यहां पर इतना पूर्टीएट आजाए यहां पर kya नंबर रखूंगा है इनकी 48 आजाए इसकी वैलूइ 48 आ जाए तब 48-0 हो जाएगा तो आपके कलो सोला का स्फ्वयर हाई पी तो नहीं आए यहां पर 6, simple सी बार, चेक कर लो, 6 का स्क्वेर 36, 36 प्लस 12 हो जाएगा, आपका 48, तो आपका करेक्ट टांसर हो जाएगा, यहां पर C, ठीक है, चलो, आँगे बढ़ते हैं, next question भी अब, फिर से ऐसा ही कुछ question दिये आपके पास, आपके पास number दिये यहां पर क्या, 210F, जो कि आपका एक hexadecimal number है, आपको इसको convert करना है किसमें, decimal में, ठीक है न, तो आपको यहां पर decimal में convert करना, कैसे करोगे मैं आपको दा, तो कैसे करना है देखना आप से बिलो, ठीक, कैसे करना है आप यह देखी का, आपको again होई करना है न, आपको f का code पता कितना होता है, f होता है आपका कितना पंद्रा, पंद्रा, एक पर दो, मुझे pen का size चेंज करना है, हाँ, आपके पास यह दिया हुआ है, 2A0F, तो कैसे solve करोगे इसको बताओ जारा, आपका हो जाएगा, f मतलब होता है कितना, 15, 15 गोणे 16 की पावर, 0, आप यह दिया बार-बार मतली हाँ, प्लस, 0 मतलब क्या होगा, 0, 0 into 16 की पावर, 1 लिखने का मतलब नहीं, तब भी मैंने लिख दी, आपको समझाने के लिए, क्योंकि तो 0 ही होना है, प्लस, यह मतलब होता आपका 10, तो यह हो जाएगा, 10 into 16 का स्क्वेर, प्लस, यह आपको जाता हो जाएगा, 2 into 16 की पावर, 3, यह चीत आपको solve करना पड़ेगा, 16 की पावर, 3 कितना होता है आपका, 256 into 16, हाना आप लोग एक काम करना, जैसे आप लोग aptitude तयार करते होगे, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको जो table, आपको table याद रखना है, 1 से लेके 20 तक का, 1 से लेके 30 तक का table याद करना है, अगर आपको aptitude में success पाना है, तो आपको, 1 से लेके 30 तक का table याद करना है, और 1 से लेके 30 तक का square याद करना है, ठीक है, और 1 से लेके 20 तक का cube याद करना है, इतना करना है, तो आपका aptitude तो पुरा sorted, आप किसी भी एक्जाम में हो qualified रहेगा, बस्ता एप match में लिक्कत नहीं जानी, तो यहाँ पर 16 का पावद 3 का लेना solve, कितना आएगा मैं चेक करके बताता हूँ, मैंने बहुत पहले याद किया था, अभी मिरो को याद नहीं है, 16 की पावद्थ होता है, 4096, कितना हो जाएगा, 2 into, solve काने पितना हो जाएगा, 4096, प्लस, यह जाए कितना, 256, 2560, प्लस, 15, कितना अंसरा आजाएगा, आपके पास यहाँ पे, 10, 7, 6, 7, इतना कुछ आंसर आपका आजाएगा यह, ठीक है, आप लोग कैल्कुलेटर लेके बैटना क्लास में, सभी लोग, प्रावल बोल रहे हैं, B, B नहीं होगा बेटा, कुछ कैल्कुलेशन आपको कॉमन सिंसी भी लगा लेने होते हैं, कि इसका आंसर तो मैं बता था कि, A, B और C नहीं होगा, क्योंकि आंसर 10 के आज सपास कुछ होगा, आपका जो आंसर होगा, वो पहीन आज सपास होगा, लेकिन यहां पर जो आंसर दिया हो, कितना दिया हुआ आपका, सत्रा सत्रा दिया हो, तो सत्रा वाल आंसर होगा, क्या, नहीं होगा न, ऐसे भी आप लोग कुछ्चन को टार्गेट कर सकते, चलो, नेक्स्ट कोचन को मूव करते हैं, पर लोग, चलो, क्वेशन दिया गया है, कि एक हमारे पास कोड होता है, कौन सा, ए एस सी डबल आई, मतला, अमेरिकन स्टेंडर्ड कोड औफ इन्फोर्मेसर इंटर्चेंज, इसका कभी-कभी फूल पूछ ले जाता, क्या है, इन्फोर्मेसर इंटर्चेंज, यह एक, क्या है, एक कोड है, किसे भी करेक्टर को रिपजेंट करने के लिए, इसके थुरू हम टोटल, 128 करेक्टर का रिपजेंटेशन कर सकते हैं, कितने, 128 करेक्टर का, हम लोग क्या कर सकते हैं, 128 करेक्टर का हम लोग कोड डिफाइन कर स आइप किया हमने जो इन्फोर्मेशन सेंड करी वो क्या थी इन्फोर्मेशन एच लेकिन जो हमको करेक्टर रिसीव हुआ वह हमारा क्या था आई अगर आपको ABCD पता होगा तो count को देखवा दो A, B, C, D, E, F, G, H, I H और I में कितनी bit का difference है? Only one bit का difference है What kind of error is represented? इसमें आपका कौन सा error देखने को मिल रहा है कौन सा error? Single bit, multiple bit, burst या recoverable तो क्या बोलो कि आप इसको? हम इसको बोलते हैं कि इसमें single bit error है तो कि H और I में कितने bit का difference है? Only one bit का difference है और एक चीज़ और या था ना, A, S, C, I, जो double code होता है यह total 8 bit का होता है तो एक character को represent करने के लिए आपको 8 bit लगता है तो यह भी question बनता है ठीक है? इसका correct answer हो जाएगा आपका A next question है अब यहाँ पर question दिया है कि 8 की power 4 को octal में represent करो अब देखो question को सरी 8 की power 4 है किसमे? 8 की power 4 है वो किसमे है? पहले तो यह तो बता तो पर इसको octal में करना है कि आपको octal में convert करना पर किस चीज़ को octal में convert है? जब कभी कुछ भी जाएंगे तो बहुत difficult हो जाएगा ऐसे तो करना क्या है करना क्या है वो समझे आपको दिया यहाँ पर क्या 8 की power 4 मुझे बताओ 8 को हम 2 की power 3 इंटू 4 कितना है अगर 2 की power 12 अगर 2 की power 12 का हम लोग binary अभी क्या है 2 की power 12 क्या है कि जो 2 की power 12 है यह किसमे है आपका decimal में है अगर मैं इसको binary में convert करूं तो binary में क्या convert नोगे इसका आपके पास वन और बारा बार जीरो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो मनना पर करें टू की power 8 को मुझे है टू की power 3 तो वन त्रिपल जरो लिखते है ना हाँ ठीक है तीन बार जीरो मतलब यहाँ पर बारा बार के आएगा आपके पास जीरो है उच्छे कर लो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस क्यारा बारा ठीक है बारा बारा आपके पास यहाँ पर क्या आ गया है जीरो आ गया अब आप इसको ऑक्टल में कंवर्ट करने तो ऑक्टल में 3 3 का प्रें बना लो एक दो कि एक दो पर कि प्री चार कि यहाँ पर तो जी रों लगा दो कि तो तो क्या हो जाएगा प्लस यह बन जाएगा आपका अक्टर में तो आपका क्रेक्ट अंतर हो जाएगा अपका डेसिबल में आ जाएगा, फिर उसको आठ से डिवाइट करते जाओ कि तो बहुत लंबी कहां नहीं है, लेकिन अगर आप डेकली सॉल्व करोगे, कॉंसेट का यूज़ करोगे, तो कुस्चन का अगर सक करेक्ट है, किसी को कोई डाउट है, इस कुस्चन में बोलिये, किसी को इस कुस्चन में डाउट है, समझ में तो आ गया है ना कुस्चन, राहूल बोल रहा है, समझ नहीं आया, अरे बेटा, क्या किया मैं देखो, आपके सामने यहां पर दिया 8 की पावर 4, जो की डेसिमल में, इसको औक्टल में करवट था, तो जो पहली अप्रोच थी आपकी, उसकी तुरू आप क्या करते है, 8 की पावर 4 को सॉल्व कर, कितना होता, 64 to 64 होता, जो भी आंसर आता है, म फिर LSB से MSB की तरफ जाते हैं, एक अप्रोच तो यह तरीकिन बहुत लंबी अप्रोच है, यह आपकी जो अप्रोच थी बहुत लॉंग अप्रोच, इसको मैंने यूज नहीं किया, मैंने क्या किया, 8 की पावर 4 दिया हुआ है, तो मुझे पता है, 8 क्या होता, 2 की पावर 3 होता है, पावर बाहर 4 है, तो 2 की पावर 12 हो जाएगा, और 2 की पावर 12 है, तो आको चोटा सя comment लगाना होगा, कि मानलोग 4 का code क्या होता, 4 होता बारदी में कया, 1 promises 0, 2 की पावर 2 लिखते है, बादनी में 1 लिखधा, 1 लिखा-2 0, जो इसकी पावर में, 8 का मतलब क्या होता है 2 की पावर 3 equals to 8 कैसे लिखते हैं आपन? 1, 3 बार 0, 1, 2, 3, 16 कैसे लिखते हैं आपन? 2 की पावर 4 equals to 16 कैसे? 1, 4 बार 0, 1, 2, 3, 4, वैसे 2 की पावर 12 को मुझे बाइनरी में लिखा तो कैसे लिखूंगा? 1 और 12 बार 0, ठीक है? फिर मैंने अब मुझे ऑक्टल में convert करना थे, बाइनरी में convert हो गया, बाइनरी को ऑक्टल में कैसे convert करते? 3, 3 का pair, 1 pair बन गया, 2nd pair बन गया, 3rd pair बन गया, 4th pair बन गया, और 5th pair बन आ गया ठीक है? अब बताओ, अभी clear है न सभी को? अभी तो clear है ना? कि अभी पर doubt है यार? I think आप तो clear हो जाना चाहिए, मैं आगे बढ़ता हूँ, next question पर question क्या है कि आपका यहां पर number क्या दिया है? 10011010 इसका decimal में conversion क्या हो? तो again मैं short cut लगाने वाला हूँ यहां पर, कैसे? यह हो जाएगा आपके कितना? a, 812 हो जाएगा, a यह हो जाएगा, आपका 9 हो जाएगा, हाना? तो क्या हो जाएगा नहीं? 9a, hexadecimal में, हो hexadecimal को आप किसमें convert कर दोगी? आप, decimal में, कैसे हो जाएगा? मतलब a के इतना हो जाएगा, 10 होता है, 10 इंटू 16 की पावर 0 प्लस 9 इंटू 16 की पावर 1, 146 होता है, क्या? 144 144 होता है, यह प्लस हो जाएगा 10, यह हो जाएगा, आपका 154, ठीक है? चली, next question है, again यह question पूछाएगा, कि again वाईसे question है, आप पास, A, S, T, I, जो scheme होती है, उसमें हम टोटल 128 अलग अलग करेक्टर को रिपरेजंट करते हैं, बिल्कुसी बहुत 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 सर आपने थोजे पहले बताया भी था, A, S, T, I, डबल कोड में हम लोग 128 डिपरेंट डिपरेंट करेक्टर को रिपरेजंट लगें, तो एक बिट को रिपरेजंट करने में, मतलब एक वर्ड को रिपरेजंट करने के लिए, बहुत सिंपल कुश्चन होते हैं, बेस होता है कि उस नंबर सिस्टे में टोटल कितने डिजिट प्रेजंट हैं, तो क्या बोलोगे, 60 डिपरेजंट होते हैं, कितने होते हैं, 16, कौन-कौन से 0 से लेके 9 तर और A से लेके F तर, ठीक है, कॉश्चन है आपके पास कि आपको एक नंबर दिया है, 101101 इसका आपको 2's COMPLION निकालना है, 2's COMPLION कैसे निकालते हैं, 1's COMPLION निकालके उसमें 1 add करना हुँ, अच्छा मैं ऐक बहुंदा ओए कि यह कोश्चन आपकेे का सब्सक्राइव यह Martyr आपके तो made बचांगे वेठेच कम होता लेकिन आता है पिपए जीरो वड जीरो जीरो वण जीरो इसमें रहना wonder कि इसमें और कि इतना स्राइब का ओं अन्ञ लोग जीरो इसका आंशा क्लोंूं हो जाएगा यहां पे बी ठीक कीनों फिल पर किस्का जो के अंत के हो जाएगाशा है अ यो आपका कैसे करना है आपको तो कॉंप्रिम्ट कैसे निकालते हैं वन कॉंप्रिम्ट निकालके वन एड करना है पस इतना करना होता है फिर से question है binary है आपकी पास number 101 001 इसको आपको decimal में convert करना है तो बहुत ही simple है थो एपरोंच बता सकते हूं फिर हम जग मैं करवाट कर लो और प्सकों डिला कर लो इसको दिधिम्मिल में कर लो तो काम याद करना आप 16 की टेबल पूरी ही आद करना तो उससे आपका काम आसान हो जांए यह पिर आप डाटली भी कर सकते हो बट में आपको जाता हो किसके तुरू तो कितना हो जागा चार का पेर दो कितना हो जागा आपके पास यह आठीक नौ 9 इंटू 16 की पावर जीरो प्लस 1 इंटू 16 की पावर 1 तो 16 आपका करेक्ट आंतर हो जाएगा आपके इसका जो करेक्ट आंतर हो जाएगा वह हो जाएगा कितना है आपके 16 प्लस 9 कितना जगण 25 इंटू फिर से आंगे बढ़ते हैं नेक्ट कॉस्चन पर कॉस्चन क्या है विच वन आप दा फॉलोविंग इस नौन वैलिड बी सीडी कोड आपको बता दू में बी सीडी कोड क्या होता है जो कि आपका जीरो से लेके 9 तक कोड जाता है मतलब 0000 से स्टार्ट होगा यह कहता जाएगा 10000 बनतल यहां से स्टार्ट होगा और कहां से लेकर आपका यहां तक यह होता है आपका बी सीडी कोड अब आपको इन चारों आप्सन में बताना हैं इसा कॉन सा नमबर जो 9 से जादा है, तो देखो, 4 तो आपका 9 है, चलेगा, और यह कितना आपका 7, यह तो आपका correct नमबर है, मतलु, इसमें कोई BCD वज़े को दिकत नहीं है, इसका दिखा जातो, 4 का पेर बनाओ, यह तो ज्यादा हो गया है, 8, हो दो 10 11 मत्तब यह वाला जो नंबर है ने यह आपको BCD नहीं है आपका जो यह वाला नंबर है that is not your BCD तो आपका non-variate क्या हो जाएगा आपका answer B इसका जो correct answer हो जाएगा वो आपका हो जाएगा D ठीक है नेक्स्ट कुश्चन है अगेन आपके पास एक नंबर दिया है जो कि आउक्टल में आउक्टल में नंबर है इसका आपको निकालना है कि decimal equivalent है बहुत आसान है हाना decimal पर कनवर्टन बहुत आसान होता है कैसे करते दिखना क्या करोगे आपको 1 into 8 की पावर जीरू प्लस 3 into 8 की पावर 1 प्लस 4 into 8 की पावर 2 प्लस 1 into 8 की पावर 3 इसको solve कल लो तो कितना अंसरा जाएगा आपके पाद बताईए जरा तो आठ की पावर 3 होता है आपके कितना 64 into 8 पांच सो बारा प्लस 64 into 4 होता है आपके कितना पांसतों बहुत का हाथ कल लो 56 यह जाएगा आपके 24 यह जाएगा आपके 1 तो छह चार दस एक ज्यारा दो 13 तो आपके टांसर हो जाएगा यहाँ पर 3 देखके 1 आपका अगर यहाँ पर चेक करोके पाद आपके 3 यह जाएगा तो ऐसे भी हम लोग कर सकते हैं जरूर नहीं कि आप मतलब पूरा question ही solve करो जब कहीं बहुत लंबा calculation हो तो कैसे solve करना है कर देखके बहुत लंबा calculation आपको नहीं पता कितना आंसर होगा तो यहां पर कितना 8 की पावत्री है ना आसर 8 की पावत्री है आठ नहीं चौट होता है गोने आठ करोगे तो यहां पर कुछ भी कलो इसका इतना जाएगा यहां पर इसका इतना जाएगा चौबिस का जाएगा दो इसका जाएगा आपका चकल लो चैदो आट कि एक मिनट आठ तरी चौबिस कुछ करा बढ़किया कि 64 कि चार्च को 16 अच्छी है यहां पर यहां पर 24 आगा नहीं यह आप तरी 24 आगा ना तो प्लस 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 चेक कलो कि इतना जाएगा पत्री पहने के बतलब कि आप लार्ट डिजिट को भी मिलाके भी सॉल्व कर सकते हैं जरूरी नहीं कि आप पूरा लिखके सॉल्व कर ठीक है 793 आपका करेक्ट आंतर हो जाएं नेक्स कुश्चन है कि आपका जो नंबर 7 होता है उसको BCD में कैसे लिखोगे आप 2421 गोलते हैं तो 7 कैसे लिखोगे आप यहां पर 1110 यह गापका 7 अगर आपको बोला गया है कि यहां पर 6 लिखो तो क्या लिखोगे फोट गोले 1 लिखोट क्या लिखोगे 1500 को बुले गा आपको लिखना यहां पर कितना प्रीत लिखोगे 1100 को रिकना क्या था यहां पर पिलहार आपको लखेना था 7 seven हो जाएगा जीरो ट्रिपल रॉन तो आपकर करेक्ट आंटर हो जाएगा ए ट चु Health reporting को नेक्सीन है यह आपने आपका बाइनरी नंबर दिया है इसका डेसिमल बताना है तो अगेन आप क्या करोगे कोड में कनवर्ट कर लो आठ चार बारा एक तेरा तो हो जाएगा थार्टीन इंटू 16 की पावर जीरो प्लस टू टू इंटू 16 की पावर वन कितना हो जाएगा सोला दूनी 32 32 13 हो जाएगा पैतालेस तो करेक्टा अंतर हो जाएगा आपका एक वाट विल बी वैल्ली आफ वन्स कॉंप्लिमेंट ऑफ दिस नंबर वन्स कॉंप्लिमेंट निकांगा दूनिया का सबसे आसान काम है क्या करना है बस जहां पे यहां पे जीरो है तो आपका अंसियर तो नहीं होगा आपका अंसिर यह भी नहीं होगा अब चैक कर लो लास्ट महीत जीरो और अबी मतलब यह आपका अंसर नहीं होगा आपका यह नहीं होगा फिर लास्ट में आपके जीरो है बतलब लास्ट में जिरो नहीं होना चाएक है अच्छा कोष्यन, बहुत अच्छा कोष्यन है फोल समझना कोष्यन को कुछा में दिया गया है कि आपके पास एक नंबर या है 16 प्लस 16 और आपके पास दूसरा नंबर मायन्हीं से 53 जो कि दोनों किसमे होंगे eyeballs soci भी वात है कुछ भी नहीं किया मतबला है दुनम्हें नंबर किसमे होंगे आपके decimal में होंगे इन दोनों को आपका क्या करना है? addition करना है addition करने पड़ यह बताने क्या नंबर क्या देखी? binary में वो नंबर कितना होगा? तो सबसे पूरत आप क्या खरो? जो कि इन दोनों को decimal में ही add कर लो decimal में add करो, कितना हो जाएगा? 16-83, करने कितना जाएगा? diminish 46 यहां पर क्या जाएगा माइनस 67 को आपको किसमें रुपजन करना है बाइनरी तो देखना यार अच्छी चीज बता रहा हूं आपको मैं यहां माइनस साइन दिया हुआ है मतलब इसमें नहीं निकालना है क्योंकि तूस कॉंप्लिमेंट के ओल्रेटिया हुआ है अब क्या करो यहां सिक्ती सेवन को बाइनरी में वाइनरी में बहुत असान है क्यासे क्यों टू अन्मी त्री आ जाएगा आपको से यहां पर फिर कल लो है पर कितना जाएगा तू सोला शिक्स्टीन फिर आ जागे यहां पर बन फिर जागा टू एट जा जिरो टू जा जिरो टू जा जिरो चेक कलो है यहां पर लास्ट में वन वन होना चाहिए गलता जो आने चाहिए तो वन वन फिर कि किilleurs लेकिन साथ म… के अग्जाम में हर एक को पूरा सौल करना कुसी कि भी कुष्टिन को देख कि एक करना के मैं च पूरा एक लूबुती question आदा solve करने में पता चल जाता है इस concept क्या हो उतने में हमको रुख जाना है क्योंकि आज की date में exam का pattern ऐसा ही है कि आपको ज्यादा question attempt करने है और भी correct question attempt करने है इसका correct answer हो जाएगा आपका D किसी कोई doubt है कोई समस्क्या है कुछ issue है तो बोलिए सब भी लोग बताएंगे तभी को question clear है और आप लोग क्या करना घर जाके एक बार revision भी करना हम लोग यह मानके चले जो series चल रही है इससे best series कुछ भी नहीं हो जाए डिजिटल के सारे question solve होंगे आपके सारे question solve कर लेना एक्जाम में वही question बार-बार repeat होता है ठीक है चल आँगे बढ़ते हैं फिर से बस हमको क्या करना हो कि इस session को थोड़ा बढ़ाना होगा आज तो आपके एक घंटे रख लाएं रख रहे हैं class को एक मतब दो तीन दिन में इस class को दो घंटे गाल लें तो दो घंटे में हमको आल्मोस्ट पचास से साथ question daily करने होंगे ठीक है यह और भी जादा question क्या है कि हमारे पास सत्त्रा लिखा हुए इस सत्त्रा का टूस कॉंपलिमेंट क्या होगा तो मैं एक बाद बता दू पॉज्टिव नंबर है 17 क्या पॉज्टिव नंबर है तो 17 का जो भी आपका signed नंबर होगा अत्ता स्ट्राइंड रप्रजेंटेशन होगा वह आपका unsigned आपका once कॉंपलिमेंट एंड टूस कॉंपलिमेंट सब स्टेम होगा क्योंकि नंबर क्या है आपका पॉज्टिव नंबर के लिए signed नंबर unsigned नंबर और आपका once कॉंपलिमेंट टूस कॉंपलिमेंट सभी का रप्रेजेंटेशन क्या होगा सेम होगा तो क्या करना बस आपको 17 का निकाल देना आपको जस्ट क्या निकालना आपको बाइनरी रप्रेजेंटेशन कैसे करोगी चेक खल लो टू एट जा बन टू फोर जा जिरो टू टू जा जिरो टू जा जिरो तो क्या हो जाएगा वन त्रिपल जिरो बन तो आपका करेक्ट आंतर हो जाएगा कि या फिर एक तरीका और है सॉल्व करने का सत्रा को आप डिवाइट कर दो हैजर डिवाइट कर दो क्या क्या हो जाएगा यह यह आपका हो जाए कितना वन त्रिपल जीरो कि आपको सामने यहां पर करके लिखाया पहले आप हेगा डिवाइट कर लो किसमें आपका बाइनरी है ठीक है तो ऐसे भी आप कोश्चन को सॉल्व कर सकते हो दोनों तरीके से मैंने को सॉल्व हो बता गिया यह तो बहुत ओल्ड अप्रोच जो मैंने पहले बताया लोग इ कि इसको फॉलो नहीं करते इसको मैं भी फॉलो करता हूं यह फिर आप कोड से आज करते हैं इसको वन टू फोर एट सोला सोला एक सत्रा आपका क्रेट टांस हो गई है आपका सत्रवाला डिश्य नेक्स्ट कोश्चन है वन डबल सैवन जिरो जो कि आपका किसमें है भी यह डेसिमल में इसको आपको कनवर्ट करना है किसमें ओक्तल में देखो किसी भी नंबर को डेसिमल में कनवर्ट करना हो तो क्या करना पता है मल्टी ब्लावाल कॉंसेट देखना पता था लेकिन किसी भी नंबर को डेसिमल से कनवर्ट करना हो तो डिवाइड वाला कॉंसेट द तो 261 आपका आंतर हो जाएगा 261 बेस हो जाएगा 8 हम लोग ऐसे लिए नमबर पाइस तो करेक्ट आंतर हो जाएगा आपका ए ठीक है इसका जो करेक्ट आंतर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका एक नेक्स्ट कुर्शन है वाट इस दा बाइनरी इक्वलेंट ऑफ डेसिमल 26 डेसिमल नमबर एक है 26 इसको आपको बाइनरी में निकाल है तो कैसे निकाल होगे तताई जब लोग इसका अंसर देखो 26 है न तो कॉमन से बताओ ट्रिक बताता हूं 26 है न तो 26 में अगर देखोगे तो 2 से पूरा भाग गया है 13 आया यहाँ पे आया 0 जैसे यहाँ पे 0 आया न प्रंथ बोलोगे इस का अंसर तो यह नहीं होगा इस का अंसर यह तो नहीं होगा यहाँ पर बन है यहाँ पर बन लेकिन यहाँ पर काया रहा रहा है यहाँ पर फिर चेक करो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2, 2, 2 , 2 , 2, 2, 4 , 2 , 2 , 4 , 2 , 4 , 2 , 4 , 2 , 6 , 2 , 6 , 2 , 2 , 3 , 2 , 6 , 6 , 0 , 2 , 3 , 0 , 1 , 0 , 0 , , अभी आप ते 0 , 1 , 0 , 0 , 0 , आपका ये तो अभी ये , 0 , 0 , 0 आ रहे का नही है ? आपका ये टांसर हो जाएगा पूरा व्यात नहीं पड़ी , आपने डार्येटली कुशिंप को सॉल कर ख्ले है अगेन आपके पास 2F6 है इसको आपको डेसिमल में कनवाइट करना है तो बहुत अगेन सिंपल सा कुश्चन है यह कैसे कर लोगे 15 इंटू 16 की पावर 0 प्लस 2 इंटू 16 की पावर 1 तो कितना हो जाएगा 32 प्लस 15 हो जाएगा आपका 47 मैं आपके सामने पूरे के पूरे कुश्चन करा रहा हूं यह कौन सा कुश्चन था आपका पंजाब का जेए का पेपर था दोज़ाब 19 में जो हुआ है यह कुश्चन आपका 2019 का ही कुश्चन है सिफ्ट बन का कुश्चन क्या बोला गया है कि अगर 312 जिसका बेस बी है इकोल्स टू 54 बेस 10 है तो बेस कितना होगा तो मैंने क्या बोला दोनों ही नंबर को कनवर्ट कर लो आप इसमें प्लस बी प्लस टू इकोल्स टू 54 अनल इसको मैंने क्या क्या करना है । मैंने क्या हुआ हम्नों जांगा3 बी स्क्वेयर प्लस बी-52 इप्लस ऑब यहां पर आपको गउमन्स लगाना है है कॉमफे से क्वाए है कॉमन सेंस के लगाने कि अब मुझे बताओ कि यहां पे कौन सा नंबर हो बीक की जगए ऐसा क्या रखू मैं यहां पे बीक की वैलू कि इसका अलू अंसर तर इसमें तर यहां पे कुछ भी कल लो बारा तो नहीं होने वाला का अगर पांच रख्के देक्ते हों तो देखनो पांच का स्क्वेर पच्छिस 높ने 25 पच्छ Champ giving जञता हो गा MINS आपका अंसर यह भी नहीं होगा जब पांच नहीं हुए थो सिख्स तो बिलकुल भी नहीं होगा तर आप आंसर हो डा यहां पर फार करें के देखनो 14 तो क्या टांतर हो जाएगा आपका सी ठीक है सभी को क्लियर है चीज किसी कोई डाउट है कोई समस्या है तो बोलिए कल्पना को कुछ डाउट है अगर ज्यादा कुछ डाउट आतो है डाउट आना चीज है मैंने क्या बोला आपको कि इसको इस जो नंबर है इसको आपको डेचिमल में करना है दोनों को ही, तो 312 को मैंने क्या किया, decimal में convert किया, तो convert करने पर कितना जाएगा आपको यह, 3 इंटू B काई स्क्वेर, प्लस B, प्लस 2, यह आपको किसमे हो गया नंबर, decimal, अब यह 54 तो अल्री डेसिमल में, क्यों इसको अद्वारा convert करना आपको, मुझे यह बताओ, यह तो अगर यहां पर बेज कुछ 8-9 होता, तो मैं करता है, decimal में convert उसको, यह तो already decimal में है, तो मैंने यहां पर इसको टेंस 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 कॉपी कर दिया, ठीक है, तो correct answer हो जाएगा यहां पर, C, अगें question दिया है, 4f2d is an-number, यह कौन सा नमबर, तो यहां पर जैसे f दिख गया, मतलब यह आपका hexadecimal नमबर है, question पूछाए गया है, कि access 3 में आपके सान में 4 number यहां पर दिये हैं, और बताना है कि access 3 का कौन सा code यहां पर सही है, जो की valid है, तो आपको बता दू मैं, access 3 code क्या होता है, कि आपका bcd जो code होता है, bcd क्यों होता है, यह रहता है 1, 0, 0, 0, जयता हो गया, 10, 01, Japanese घिकान, इसका 정확 होता है, कि यह रहता है, तो access 3 क्या बोलता है, कुछ नहीं करना, आपको इसमें plus 3 करना है, और इसमें plus 3 करना है, जो इसमें plus 3 करना होता, इसका start कहा होता है, 0011, याद रखना, access 3 जो code होता है, वो कहां से start होता आपका 0011 और कहां तक जाता है 8 4 12 9 13 12 मतलब कितना हो जाएगा ओन गारा यहां से start होगा और यहां तक जाने इसके पहले नहीं होगा इसके जादफ़ नहीं होगा यह आपका आंसर हो सकता है यह यह आंसर होगा और यह 3 आपका आंसर हो सकता है 2 नहीं होगा और यह कितना हो जाएगा 8, 4, 12 तो चबता तो आपका आंसर यह भी नहीं हो तो आपका correct आंसर हो जाएगा यहाँ पर 2 जो 3 से start होके 12 तक जाएगा ठीक है ओके सकने हो, bijvoorbeeld कॉश्चन है, वाट इंफा व कॉंप्लिमेंट आप इस नमबर दिया, है इसका व्क कॉंप्लिमेंट कितना होगा, इसका अंदर बताएं गिए तरव लोक, हमार आज की इस कॉमेंगे, कि इस नमबर का व्क कॉंप्लिमेंट क्या होगा, कि इसका आप चेंज कर दो माइनस पता नहीं क्यों लिखा है माइनस यहां पर क्यों लिखा है अगर वंक को करना है तो वन जीरो जीरो वन चीरो यह आंसर हो जाना साही है मैंस by क्यों लिख दिया है मैंस मिस्टे plus, कुछ हटा दी देगा तो आपका रांतर हो जाएगा माइनस तो प्ताना स्यक्ति यह माइनस क्या Pan Am遡 अच्छिए कर रहा को की Name तो चलो आज के लिए इतना ही रखते हैं और मिलते हैं आपन नेक्स क्लास में जो कि आपका 4.30 के होगा यूडवली का और फिर उसके अद दिलते हैं अपन रात वाली क्लास मसीन की क्लास है बाइबाइ टेक केर गोड़े अल्द बेस्ट अभी के लिए पस इतना ही